मोस्ट डिमांडिड वीडियो मेरे चैनल की चाहिए वो इंडियन वैक पैकरों चाहिए हो अपने अनमोल भाई BMW 1250 GSA का रिव्यू लाओ क्योंकि इंडिया में बहुत कम लोगों के पास ये बाइक है और जिनके पास भी है हिंदी में रिव्यू आपको ना इसके बहुत कम मिल देता हूं कि कैसी बाइक है ये क्या क्या चीज आपको इसमें मिलती है प्लस ये भाई इंडिया में 27 लाग रूपे की ओन रोड पढ़ती है और मैंने जितने की लिए मतलब ये समान वगरे सारा लगा के 35 लाग रूपे की पढ़ी है मुझे बागी जो लोग नहीं है चैनल इसका प्राइज और मैं बतातों 35 लाग तो सब का एक ही जवाब होता है इतने में तो भाई फोर्चुनर आ जाए ये क्यों लेंगे हम फोर्चुनर लेंगे भाई सारे पैसे ना इस लोगों के है नहीं ऐसी बात निये खाली लोगों के है बाइक में भी बहुत सारे आपको इसके पैनियर पीछे खोलने के काम आती है बाकि ये जो दो बटन ना ये इंडियान मार्किट में अभी चलते नहीं है मतलब भार आप लोग है ना दूसरी कंट्री में वहाँ पर ये चीज़े काम करती है बट इंडिया में इनको बंद करके दिया गया है बाइक में कुछ इस तरह की फ्रेंट प्रोफाइल देखने को मिलती है आगे यहां पर विंडशील दे रखिए जो एडजेस्टेबल है वो भी थोड़ी देर में दिखाता हूं यहां पर इसकी नंबर प्रेल लगती है नीचे इसकी लाइट मिल जाएगी अगर आपको दिख रहा होगा यहा पर नीचे भी होती है अपने आपको एडजस्ट करती है आपको बाइक की आगे की पीक है यह वाली जो दो लाइट से यह वाला और इधर की साथ ही आपको मिलता है अपसे वहले बाइक का पूरा नाम बता दू यह है BMW 1250 GS Adventure इसी में दो वेरियंट आते एक आते खाली GS और य पीछे नहीं मिलती जैसे कि यह गार्ड नहीं मिलते पीछे पैनियर्स का रैक नहीं मिलता बट एडवेंचर वाली में आपको सब कुछ यह गार्ड लगे मिलते है श्टॉक कंपनी से एक चीज़ और मैं बाइकों का जादा रिव्यू करता नहीं तो अगर कुछ भी चीज म आपको लोंग राइट पर ले जाना हो उसके लिए परफेक्ट है बाइक के लेप साइड में आप देख सकते हो बड़ा सा लोगो मिल जाएगा यह सारे जो स्टिकर्स या विनाइल से मैंने एक्स्ट्रा लगवाई हुए यहां पर लगे नहीं आए थे लगे आयो थे वह प 1250cc का आपको इंजन मिल जाते हैं और यह ना टू सेलेंडर इंजन है जो 137bhp और 146nm का टॉक निकालता है इस बाइक की टॉप स्पीड BMW तो दो सो बताता है बट हमारे एक जानकार है उन्होंने 215 भी चलाई है बिना किसी दिक्कत के अराम से खिच जाती है भाई दो सो तो यह मज़े से अराकि मैंने तो 165 तक ही भगाई है उस से उपर मेरी इम्मत होती नहीं है बाइकों को चलाने की यह वाले जो गाड है यह आपको जी एस एडवेंचर में कंपनी ही लगा के देती है बट यह स्लाइडर जो है यह मैंने लगवाई हुए इधर की चैड आप आपना न्यूटरल पर लगाओ पहले बाइक को और इससे इंजन स्टार्ट कर सकते हो सेम इसका यह टैंक खोलने के लिए भी बाइक को पहले ओफ करो और इसको अपना यह टैंक खुल गया आपको 30 लिटर का इसमें टैंक मिलता हो और पेट्रोल ही डलता है घावी लोग और यह दूसरी चाविय लगा के वरना आप इसके अंदर इसको अरामजा फिट करके बंद कर सकते हो बड़ बूल मत जाना इसी में पता चले है आपकी बाइक को रस्ते में ढाबे पे आब रुके हो और पार करके ले जाए हैंडल के नीचे भी आपको बड़ा सा BMW का लोगो तो आपको दिखा दीदी ना पहले मैं राइट साइड दिखा दू यहां पर भी सेम ही है कुछ फरक नीचे बीमड़ू का लोगो मिल जाता है यह गाड मिल जाएगा इंजन जो ऐसका आदा इधर निकला हुए है यहां पर फोग लाइड मिल जाती है बस इतना है यह यह जो विनाउट लगेज या राइडर के, मुझा समझे लो कितनी भारी बाइक है, जब हम पूरा फ्यूल भरवा लेते हैं, और सारे पीछे बैग वे अपनी ये पैनियर भर लेते हैं, तो 400 गिलो की प्लस की हो जाती है, बड़ चलाते वक्त ना, ये बाइक फील ही नहीं होती है, यहाँ पर आपको 10.25 इंचिस की डिस्पले मिल जाती है, अभी मैं आपको पहले ये ओन करके दिखा जेता हूं, वायर साइड में करके थोड़ा, येस का लोगो आता है यहाँ पर और बाइक जो है स्टार्ट हो चुकी है, प्रोपर डिजिटल कलर डिस्पले मिलती है, यहा हमारा मुबाइल फिट हो जाता है और हम मस्त अपना नविगेशन लगान के काम कर सकते है, इसी के साइड में आपको USB लोट मिल जाएंगे, दो चार्ड़िंग वार्जिंग के लिए येभी एक्सेसरीज का पार्ट है भाई, बटिए जो बाइक है इसमें आपको USB लोड मिल एन ट्यूबलेस मिलता है बट दोनों टायर की जो प्रोफाइल है वो अलग है इसकी और इसकी दोनों की वो देखो वो पतल है और यह वाला काफी मोट है उससे बाइक में आपको ड्यूल चैनल एबीएस देखने को मिलते है मतलब बीमड़ु की ब्रेकिंग की बात करूं तो लाजवाब है मस्त आप 120-30 की स्पीड पर भी ब्रेक लगा दो जटके से रुख जाती है राम से गाड़ी ले लो बाइके ले लो कोई बर्जी चीज ले लो बीमड़ु की इनकी ब्रेक्स हमेशा एक नंबर की रहती है एक चीज और आप ध्यान से देखो इस बाइक में तो अपना इसकी लाइफ ना बहुत जादा बढ़ जाती है और यह जो लिवर गाड़ है यह भी एक्स्ट्रा लगा हुए एक्सेसरी का पार अब मैं आपको बाइक के थोड़े फीचर बताजता हूं जैसे हमारी गाड़ियों में स्टेरिंग मांटने कंट्रोल होते हैं उस यह वील फंक्शनल है पूरा अच्छा यह जो मैन्यू का बटन है नीचे से तो मैन्यू आता है लेकिन अगर आप इसको उपर प्रेस करोगे ना तो यहां पर डिस्पले चेंज होती रही है देखो जैसे कितने घंटे चल रही है टी ब्रेक लाश कब लिया था इसके लावा कितनी रही है टायर प्रेशर कितना है कितनी रेंज बची है बाइक में 135 किलोमेटर जैसे कि पेट्रोल का कितना वो है टोटल वाइक कितनी चल चुकी है रिप वन ट्रिप टू तो यह सब आप इससे कंट्रोल कर सकते हो इसके जो साथ का बटन है यह मैं आपको थोड़ी धे मिल जाता है यहां पर होन दे रख चो हाइजी छी फटटी भटी आवास आ रही है यहां पर कुरूस कंट्रोल के बटन मिल जाता है तो क्रूज कंट्रोल सेट करने यह आपको फो गया अ कलंब subconsciousky और इससे आप जो है सेट कर सकते हो स्पीड को adaptive cruise control इसमें नहीं मिलता है जैसे डुकाटी की मिलता है बट इसमें नहीं है आपका normal cruise control है और extra नहीं है कुछ भी यहाँ पर आपको clutch मिल जाएगा बाकि यह हजार ओन करने का है और यह lights के control है यहाँ भी और यहाँ भी इस बाइक में भाई आपको heated grips मिलती है यानि कि आप किसी ठंडे रीजन में अगर travel कर रहे हो तो भाईया यहाँ पर आप must heated grips on कर सकते हो और यहाँ पर भी और यहाँ पर भी आपके यह जो छेट दिगे रहे हैं इस बाइक में आपको mods काफी मिलते है बट इस वाले बटन से आप इसमें चार mods को यहीं पर ही set कर सकते हो जैसे मैं क्लिक करूंगा तो देखो dynamic pro यानि कि इस बाइक का sports mode अगला है यहाँ पर enduro pro अगर आपको off-roading करनी है तकड़े level की तो इसको लगा लो उसके बाद आता है हमारा eco mode यानि आपको average अच्छी निकालनी है 25-25 की तो आप चलाओ इसमें power बहुत कम हो जाती है और एक और mode है इसमें यहाँ पर मैंने जो set कर रहा है वो है road mode यही वाला mode मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूँ normal इसमें power भी अच्छी मिलती है average भी अच्छी मिल जाती है इसके लावा और mode है आपको डिस्प्ले में दिखाऊंगा एक मिना टुक जब यहाँ पर आपको इंजन किल स्विच मिल जाता है मतलब ओन करनी हो अभी तो फर्स्ट गेर पर लगा रखी है बटन दबाओगे तो ओन हो जाएगी अभी अभी शेक आपको ओन करके दिखाएगा आप एक्जोस्ट की आवास सुनना चलाओ जी रेज दो थोड़ी तो आवास जो है न भाई इसकी बिल्कुल भी फटी फटी सी ने लगती प्यारी लगती है और रोड मोड पे और जब आप इसको डैनेमिक प्रो पर लगाते हो न तो भाई अवाज ही बदल जाती है एक्जोस्ट की चलते वक्त तो बहुत ना मीठी जी प्यारी सी ऐसे वह बाई में मज़ा आता है चलाते हुए बाकी हाँ पर आपको विंड्शील सेट करने का मिल जाएगा अगर आपकी हाइट जाद है तो आप इसको टॉप पे कर सकते हो देखो अब यह पूरी हाइट पे हो गई है और और जाद अलमभी हाइट है तो इसके उपर भी आप एक्स सेटिंग में इस बाई की मतलब कि अगर किसी की साथ फीट भी हाइट है वह भी इसको एड़जस करके बाई को उपर कर सकते है वह कैसे करते है आपको बदाता हूं इस बटन को आपको नीचे की तरफ प्रेस करें रखना है अभी यहाँ पर देख सकते हो आप मिनिमम पे लि करते हैं आपको यह वाला जो बटन है इसको नीचे की तरफ प्रेस करके रखना है अभी देखो आप यह मिनिमम उस पर हाइट पर एक और बार मैं इसको अगर प्रेस करूंगा तो यह आजेगी ओटो पर मतलब बाईक ना खुझ से बाई जच करेगी गड़ों पर स्कीर ब् देखो गारियों जितना तो नोटिस नी होता बट यह जो राइडर होता ना उसको पता चल जाता है हाइड बढ़ती है चलो जी करो मैक्स पे अब आप ध्यान से देखना इसके पैर अपने आप बाईक जो होगी यह देखो बाई ओल्रेडी होना शुरू हो गई है आपको न आप यहां से नोटिस करना अब यह नीचे करेंगा ना बाईक नीचे होईगी यह चीज एक्जक्ट बिल्कुल करो यह देखो और यह पूरी तो यह आँखो से तो अच्छे सा दिख रहा है वीडियो में मुझे नी बदा कितना समझ आ रहा है कितना नी बट भाई सही हो जा सीट है मतलब 400-500 किलोमेटर आप इस पे दिन में राइड कर लो फील ही नहीं होगा आपके बं में कुछ यह भी सीट बहुत तगड़ी है यह पीछे वालों के लिए भी तगड़ी है तो केशफ साथ में आता है पूरा मस पीछे बैट के टेक ले ले लेता है पैनियर में मज स्पेंशन बाइक के बहुत तगड़े है भाई ओफ रोडिंग में ले लो चाहिए आप हाइवेज में ले लो मज़ेदार आपको ना कमफर्ट देंगी यह बाइक में आपको हिल होल्ड एसिस्ट भी मिल जाता है करना कि आपको बाइक जब होना है आपको अपनी ब्रेक को बाइक से दबाना है तो यह एच वाला सिंबल ना ग्रीन हो जाएगा अभी तो चल यह हो नहीं रहा है इससे ही लोड लगता है इसी से ही हटता है अब बात कर लेते भाई इस डिस्प्ले की इसमें आपको क्या क्या फीचर मिलते है देखने को तगड़े तगड़े से तो है वो टोटल कितनी चल चुक है रेंज कितनी है स्पीड कितनी है यह सब कुछ यानि कि ट्रिप 1 लगा सकते है फिरसे जैसी मैं इसको इधर करूंगा ट्रिप कंप्यूटर आ गया यानि कि आज के दिन में कितनी चलिया जैसे कि सुबा यह हर दिन रिसेट होती है तो 24 किलोम में करते हैं तो service requirements आ गई है कि appointment date कप की है जैसे कि October 2022 में इसकी second service होगी और डिस्टेंस है भी 5000 यानि कि total 12,000 km पर इसकी second service होनी है और यह remote की जो है उसकी 50% बैटरी बची है यह भी आप सेल डाल सकते हो एक main चीज है भाई कि इसमें आपको Apple CarPlay नहीं मिलता तो अब यह जो 2021 वा आपको मैं इसके वह दिखाता हूं अब देखो यह वील में जैसी नीचे करूंगा ना यह भी नीचे होता जाएगा उपर करूंगा तो यह भी उपर होता जाएगा system setting में जाके देख लेते क्या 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 मिलता है डेट टाइम यूनिट वगरा connection में जाके अपना phone कर सकते ह अपना helmet कर सकते हो डिस्प्ले में जाकर आपको brightness के feature मिल जाएगा कितनी brightness रखना चाहते हो information में थोड़ी बहुत चीज़े मिल जाएगी licenses वगरा अब यह settings में जाके यह driving mode pre-selection तो यह मैं आपको बता रहा था इसमें देखो कितने mode मिलते है इको, rain, road, dynamic, dynamic pro 5 होगे और एक configurator enduro, enduro pro यहानि कि 7 जो आपको इसमें mode मिलते है जिसमें से आप 4 जो है इसमें mode पे select कर सकते हो तो जो मेरे 4 main use आते है ना वो मैंने यहाँ पे लगा रखे है बता भी देता हूँ dynamic मतलब sports का थोड़ा सा कम variant है मतलब power मिलेगी बढ़ इतनी नहीं मिलेगी और dynamic pro में तो बाकि आप music music चेंज कर सकते हो इन बटन की मतलब से जैसी phone को इससे connect कर लोगे तो इतना ही था है यहाँ पर का मैंने आपको बताई दिया यहाँ पर लाइट का बताता है यहां बताता है आउटसाइट टेम पर 14 डिग्री हो रहा है मैं जो हाँ दिल्ली में 40-45 डिग्री है हम 14 डिग्री में खड़े है एक बर मैं ओन करके आपको रैफ करके दिखा देता हूँ यह देखो तो यह पूरा जैसी मैं रेज दे रहा हूँ यहां से तो इस तरह से यह पूरा काम करता है अच्छा इस बाइक की सर्विस कोश की बात करें तो जैसे की BMW का लोगो लगा होगी जो यह बाइक है ना इनमें भाइक कोई भी फ्री सर्विस आपको नहीं मिलती पहली सर्विस भी पेड रहती है मेरे फर्च सर्विस में 11,000 लगेते मतलब आप 12,000 लगा लो जो ही थी एक हजार किलोमेटर पे अब जो अगली होएगी वहीगी 12,000 किलोमेटर पे और उ कोई बात है देखो BMW ले रहे हो तो अबवसी बात है खर्चा तो उठाना ही पड़ेगा हाती मतलब एक बार खरीदने का नहीं होता उसका खाना वाना भी पूरे जिंदकी उसको पालना भी पड़ता है बाकी यह दबबे क्या है जिनको नहीं पता बता दू जब भी हम बाइक का जो एक्जोस्ट है यहां पर आप देख सकते हो इस तरह से मिल जाते है अपना रिव्यू दू छोटा सा तो भाई एक नंबर की ओसम मशीन है भागने में लगा लो ओफ रोडिंग में लगा लो मजे से आजाते है इस बाइक को चलाने में मतला लगता है रहां 27 ला है इस बाइक को लेकर वह भी बताना कि आपके पास अगर 35 लाग का बजेट होता तो आप एक फोर्चुनल खरीदे दो चार लाग एक्ट्र मिलाके या फिर ऐसी एक बाइक लाते है वागी मेरे से तो जब भी कोई बोलता है कि इतने में तो फोर्चुनल आती मैं तो उसको कि जवाब देता हूं कि भाई शौक की कोई की मतनी होती लोग 50-50 लाग की गोल्ड विंग भी लेते हैं तो यह तो फिर भी 35 लाग की बाई गया ना यह थी मेरी BMW 1250 GS Adventure के फीचर या फिर एक छोटा सा रिव्यू इतना डिटेल में तो मैं जाना नहीं चाहता था कि यार क्या हेंगल है हेंगल है वो सब मुझे भी नहीं पता इतना चलाने में मसता है इतना पता है जो जो फीचर थे वो भी आपको बता दिये कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना बाकी इसी तरह कि बाईक के उपर और वीडियो देखना चाहते हो आप रिव्यू देखना चाहते हो ओनर्शिप देखना चाहते हो एक्सपीरेंसिस तो सब बता देना ताकि बाईक पे भी हम कॉंटेंट आपके लिए लाते रहें मिलता हूं आपसे वाकी नेक्ट वीडियो में तिल और गुडबाए और आज ओलवेज तीखे रास्तों पे नहीं पढ़ना अफीका बाई